नमस्कार, स्वागत है आप सभी का CIET के NCERT के इस कार्यक्रम में। मैं हूं तन्वी खुराना और ग्यारहवीं कक्षा के सभी छात्र हमारे साथ जुड़ सकते हैं इस हिंदी के कार्यक्रम में, जिसमें आज हम बातचीत करेंगे स्त्री शिक्षा की राह बनाते सावित्रीबाई और ज्योतिबा फुले के बारे में। हम सभी जानते हैं इन दो नामों को, बहुत ही आम नाम है। हम सब जानते हैं कि सावित्रीबाई फुले जो थी वो पहली महिला शिक्षिका थी और हम ये भी जानते हैं कि ये दोनों सोशल रिफॉर्मर्स थे, समाज सुधारक थे। इन्होंने समाज के लिए बहुत कुछ किया है और जो स्त्री शिक्षा के लिए है वो भी बहुत कुछ किया है। बहुत सारे स्कूल्स खुलवाए और बच्चियों की शिक्षा पर खास फोकस किया था इन्होंने। पर क्यों ऐसा किया था, आ, क्या वजह थी, उनका क्या पैशन था और इन्होंने समाज के लिए क्या कुछ किया था, हम आज बहुत कुछ जानेंगे इनके बारे में। और ये है चैप्टर नंबर फाइव, ग्यारहवां ग्यारहवीं कक्षा के सभी बच्चों के लिए। अगर आपके पास कोई भी सवाल है, आप कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं इस विषय के बारे में, तो हम तक ज़रूर पहुंचाइए अपने सवाल। आप हमें इस वक्त देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर, जो कि है NCERT official. उसके लाइव चैट बॉक्स में आप अपने सवाल लिख कर हम तक पहुंचा सकते हैं। अगर आप चाहें तो हमें फ़ोन भी कर सकते हैं। हमारा नंबर है आठ आठ शून्य शून्य चार चार शून्य पाँच पाँच नौ। अगर आप हमें ईमेल करना चाहें तो ईमेल आईडी होगा D T H dot class eleven at the rate C I T dot N I C dot I N. एक घंटे के इस कार्यक्रम में हमारे साथ एक मेहमान मौजूद है जो हमें इसी विषय के बारे में बहुत सारी जानकारी देंगी। तो चलिए आपका परिचय करवाते हैं प्रोफेसर संध्या सिंह से। स्वागत है मैम आपका।
नमस्कार नमस्कार।
नमस्कार। मैम है भाषा शिक्षा विभाग NCERT से। तो चलिए इस बातचीत को शुरू करते हैं और हम मैम से सबसे पहला ये सवाल पूछना चाहेंगे कि मैम आ, क्या इस चैप्टर में ख़ास तौर से हम आज सावित्रीबाई और ज्योतिबा फुले के बारे में जानने वाले हैं या उनके जो आ, समाज में उन्होंने व्यवस्था बदली उसके बारे में जानने वाले हैं?
आ, बल्कि दोनों के बारे में जानने वाले हैं तन्वी, क्योंकि ये हमारा पाठ तो ज्योतिबा फुले पर है, लेकिन हम जब भी कोई पाठ पढ़ें तो उसके इर्द गिर्द क्या हो रहा था, उस समय में क्या हो रहा था, और ये जो भी कार्य हुए, बल्कि किसी के जीवन को, मेरा ये मानना है कि किसी के जीवन को सिर्फ जीवन की तरह नहीं, या यूं कहें, मैं मैं इसको एक रूपक की तरह कहूँ तो एक सिर्फ संज्ञा की तरह नहीं जानना चाहिए, नाउन की तरह नहीं जानना चाहिए, उनके कर्म, उनके जो क्या काम किया, एक्शन उनका क्या था, उसको जानना मेरा ख्याल है किसी को जानना होता है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। जी।
तो नाम से ज़्यादा ये महत्वपूर्ण है, यानी क्रियाएं संज्ञाएं से बन करके न रह जाएं, बल्कि क्रियाओं को हम क्रियाओं की तरह भी देखें। तो ये मेरा उद्देश्य है और मैं चाहती हूँ कि सावित्रीबाई फुले और ज्योतिबा फुले जो उनके पति थे, उन दोनों के कामों को उनके नामों से अलग करके नहीं बल्कि साथ जोड़कर देखना चाहते हैं।
बिल्कुल मैम। बिल्कुल मैम, उनके नाम से नहीं, हमें उनके काम से उन्हें जानना है।
बिल्कुल।
तो मैम कौन सी जानकारी है जो आज आप हमारे दर्शकों के साथ शेयर करने वाली हैं?
आ, पहली बात तो मैं आज जो बात करना चाहूँगी, सावित्रीबाई फुले उनकी पत्नी थी। जो जो अध्याय आप पढ़ रहे हैं उसका आ, नाम है ज्योतिबा फुले, यानी ज्योतिबा फुले के जीवन पर आधारित वो पाठ है।
जी।
लेकिन सावित्रीबाई फुले के अतिरिक्त मतलब और भी बहुत से लोग जो उनके साथ जो उसके बाद की कड़ी में जुड़े, उन स्त्रियों के बारे में, यानी राह बनाते जब मैंने शीर्षक दिया तो इसके पीछे रीजन यही है कि जो पूरी तौर से शिक्षा की राह बनी, और आज हम जब कह रहे हैं कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ये तमाम जो स्लोगन कह रहे हैं, तो हम यहाँ तक पहुँचते हुए कौन सी यात्रा तय करके आए हैं, उन यात्रा पर थोड़ी सी एक नज़र डालना, एक दृष्टि डालना हमारा उद्देश्य है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो ये बात हम लोग यहाँ से शुरू करेंगे कि अगर मैं ये मान के चलूँ ज्योतिबा फुले के बारे में जो आप पढ़ रहे हैं, अगर उसमें कहीं कहीं सावित्रीबाई फुले का जिक्र भी आता है, तो पहले सावित्रीबाई फुले के बारे में जानने से पहले मैं थोड़ी सी शिक्षा की जो बुनियाद है, जो शुरुआत कहाँ से हुई, उस उस पर मैं आपका ध्यान दिलाना चाहूँगी।
हम्म।
आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं आ, जो मैं राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 का एक इसमें उदाहरण दिया हुआ है कि वास्तव में राष्ट्रीय शिक्षा किसे कहते हैं।
जी।
राष्ट्रीय शिक्षा व्यवस्था का उद्देश्य है सामाजिक माहौल और जन्म के संयोग से उत्पन्न पूर्वाग्रह और कुंठाएं दूर हों।
जी।
ये 1986 के पॉलिसी में ये कहा गया है।
हम्म।
इसके ठीक नीचे आप देख पा रहे होंगे कि इसके थोड़ा और पहले का, यानी स्वतंत्रता के लगभग थोड़े ही समय बाद का, 1947 में, 1947 में हमें आज़ादी मिली और उसके थोड़े ही समय बाद 1953 का ये डॉक्यूमेंट है, 1952-53 का माध्यमिक शिक्षा आयोग।
हम्म। जी। जी।
ये डॉक्यूमेंट लोकतंत्र के बारे में जो बात कह रहा है, ये भी ध्यान देना, मैं इस पर इसलिए ध्यान दे दिला रही हूँ कि मैं इसी से जोड़ के बाकी बातें कहूंगी।
हम्म। जी।
लोकतंत्र प्रत्येक व्यक्ति के मनुष्य के रूप में सम्मान व योग्यता में आस्था आस्था पर आधारित होता है। अतः लोकतांत्रिक शिक्षा का उद्देश्य है व्यक्तित्व का पूर्ण व चहुमुखी विकास, अर्थात एक ऐसी शिक्षा जो विद्यार्थियों का एक समुदाय में जीने की बहुआयामी कला में दीक्षित करे। ये माध्यमिक शिक्षा आयोग कह रहा था 1953 में।
बिल्कुल इसके बाद वाला भी आप जरूर देखें कि लोकतंत्र में नागरिकता की परिभाषा में कई बौद्धिक, सामाजिक व नैतिक गुण शामिल होते हैं। एक लोकतांत्रिक नागरिक सच को झूठ से अलग छांटने, प्रचार से तथ्य अलग करने, धर्मांधता और पूर्वाग्रहों के खतरनाक आकर्षण को अस्वीकार करने की समझ व बौद्धिक क्षमता होनी चाहिए। वह न तो पुराने को इसलिए नकारे क्योंकि वह पुराना है और न ही नए को इसलिए स्वीकार करे क्योंकि वह नया है, बल्कि उसे निष्पक्ष रूप से दोनों का दोनों को परखना चाहिए।
जी।
थोड़ा इसमें स्पेलिंग मिस्टेक है, कृपया ध्यान दे लें इसको। दोनों को परखना चाहिए और साहस से उसको नकार देना चाहिए जो न्याय व प्रगति के बलों को अवरुद्ध करता हो। अब ये सारे डॉक्यूमेंट जो आपका ध्यान जा रहा है, मैं पहले आप इस पर चर्चा कर लूं तब फिर मैं पीछे आऊंगी। आ, इसको देख लीजिए कि ये जिन तीन तीन चार डॉक्यूमेंट के बारे में आपके आपसे मैंने जिक्र किया। इसके और पहले अगर थोड़ा सा हम जाएं तो 1948 में हमारा जो बना है राधा कृष्ण आयोग, उसके बाद अगर हम देखें तो 1968 का पहला कोठारी कमीशन का जो डॉक्यूमेंट है, इनमें भी स्त्री शिक्षा को लेकर बातें कही गई हैं।
जी।
लेकिन 19 जो जो राधा कृष्ण आयोग है उस डॉक्यूमेंट में बस थोड़ी सी बात आई है कि स्त्रियों को पढ़ना चाहिए क्योंकि अपने बच्चों को पढ़ाना है, और एक स्त्री जब शिक्षित होती है तो पूरा परिवार शिक्षित होता है, ऐसा कहा जाता है।
बिल्कुल। जी।
और यही हमारे बच्चे जो आप लोग हैं, जब निबंध लिखने को आपको कहा जाता है स्त्री शिक्षा पर तो यही आप लोग कहते हैं, लिखते भी हैं। लेकिन मैं इससे थोड़ी अलग बात भी कहना चाहूंगी कि केवल यह नहीं मतलब है कि उसका परिवार शिक्षित होता है।
जी।
स्त्री शिक्षा का जो पहला, जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वह है उस स्त्री का स्वतंत्र होना। स्वतंत्रता दरअसल शिक्षा का एक पर्याय है।
बिल्कुल।
अगर हम शिक्षा दरअसल हम पाते हैं तो इसका मतलब कि हम कहीं स्वतंत्रता का अनुभव कर पा रहे हैं। और स्वतंत्रता क्या है इस पर मैं बाद में बात करूंगी, अभी नहीं बात करूंगी। तो पहली बात तो ये कि स्त्री शिक्षा वहां का आ गया, लेकिन 1968 का जो डॉक्यूमेंट है जिसमें कोठारी कमीशन, उसमें बात कही गई है कि नहीं, अब स्त्रियों को की नौकरियां जरूरत बहुत है, जैसे नर्सों नर्स के रूप में स्त्रियों की बड़ी आवश्यकता है, परिचारिकाओं के रूप में स्त्रियों की बड़ी आवश्यकता है।
जी। जी।
तो ऐसे कई भूमिकाएं आ रही हैं, ऐसे कई पद सृजित हो रहे हैं जिनमें स्त्रियों की आवश्यकता है, इसलिए स्त्रियों को पढ़ना चाहिए।
बिल्कुल। जी।
हालांकि ये दोनों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, दोनों ही मैं कहूँगी कि हमारे स्त्री को बहुत ज़्यादा अच्छा दर्जा नहीं देने वाले हैं। 1986 में जो मैंने आपको पढ़कर सुनाया वो पहली बार ये बात कहता है कि नहीं, एक बराबरी का दर्जा, एक समानता का दर्जा, जिसको समझ कह सकते हैं ज्योतिबा फुले बहुत पहले, ज्योतिबा फुले का जन्म होता है 1827 में।
बिल्कुल। जी। जी।
अब कल्पना करिए कि लगभग सवा साल पहले, सवा सौ साल पहले वो बात वो कह चुके थे ज्योतिबा फुले, इसलिए मैं आज उनको याद कर रही हूँ।
जी। जी।
एक तो ये कि बिल्कुल उसी तरह से एक उनकी पत्नी जो उनसे थोड़ी छोटी थी। वो इन दोनों का विवाह मैं थोड़ा सा बताऊंगी कि नौ जब नौ साल की थी सावित्रीबाई फुले तब उनका विवाह हो गया था ज्योतिबा फुले से, और जो वो तेरह साल के थे, वो लगभग तेरह साल के थे। सावित्रीबाई फुले का जन्म अभी हाल ही में तीन तारीख को, तीन जनवरी को पूरे देश ने मनाया।
जी।
तीन जनवरी को उनका जन्मदिन होता है और 1931 सॉरी 1831 का उनका जन्म था।
हम्म।
वो नौ साल की थी, यानी 1840 में उनका विवाह हो जाता है ज्योतिबा फुले से।
जी।
मैं थोड़ा सा आपका ध्यान दिला दूं कि इस इस पाठ में भी इसका जिक्र आता है कि सावित्रीबाई फुले जब छोटी सी थी, वो जब बाजार उजार में घूमने निकली, थोड़ी सी आज़ाद किस्म की थी, थोड़ा उनका ख्याल ऐसा, हालांकि आठ साल की बच्ची, नौ साल की बच्ची का क्या होगा, आज़ादी होगी, वो घूमने भी निकल जाती थी यूं ही।
जी।
तो रास्ते में कभी उनको एक अंग्रेज मिला और उसने एक किताब दी उनको, और वो किताब वो लेकर के सिर्फ ये कहते हुए दिया कि तुम पढ़ तो नहीं पाओगी क्योंकि अंग्रेजी में किताब थी, लेकिन आ, इसके चित्रों को जरूर देखना, इसके चित्रों को ध्यान देना।
हम्म। हम्म।
वो घर लाती हैं किताब, पढ़ना शुरू कर देती हैं, पढ़ने की कोशिश करती हैं, चित्रों को मिला करके पढ़ने की कोशिश करती हैं। उनके पिता की नज़र पड़ जाती है और उनके पिता कहते हैं कि नहीं, तुम्हें पढ़ना नहीं है, छीन लो, क्योंकि ये अंग्रेजी पढ़ करके तुम बिगड़ जाओगी <laughs> और अंग्रेजी पढ़ करके तुम कहाँ जाओगी।
हम्म। ओह!
अब ये, जिसके लिए पहले एक शब्द आता था, म्लेच्छ शब्द आता था, तो इस ये, ये भाषा उनकी है, ये हमारी भाषा नहीं है।
हम्म। हम्म।
और जब तुम ये पढ़ोगी तो हम हमारी भारतीय संस्कृति से दूर हो जाओगी। एक, एक इस तरह की धारणा उस समय में हुआ करती थी।
हम्म।
लेकिन जब विवाह होता है सावित्रीबाई फुले का, तो वह वह किताब बड़े सुरक्षित रखे रहती हैं और वो लेकर जाती हैं ससुराल।
जी।
और जाती हैं तो उन चार नौ साल की हैं और उनके पति तेरह साल के हैं। पति पहले से ही उनका एक मिजाज उस तरह का है कि वो समाज के लिए कुछ करने की उनके में थी, साधना थी और वो कर रहे थे बाकायदा।
जी।
तेरह साल का बच्चा, आप सोच लीजिए, ज़्यादा उम्र नहीं है।
हम्म।
वो उस वक्त अपनी अपनी पत्नी को पढ़ाना शुरू कर देते हैं। प्राथमिक शिक्षा अपनी पत्नी को वो खुद देते हैं और अंग्रेजी भी पढ़ाते हैं।
जी।
अंग्रेजी पढ़ना बहुत ज़रूरी मानती हैं सावित्रीबाई फुले, तो अंग्रेजी भी पढ़ती हैं, दूसरी विषय भी पढ़ती हैं, फिर उसके बाद टीचर ट्रेनिंग करती हैं।
ओके। हम्म।
टीचर ट्रेनिंग में उनको फातिमा शेख जैसी एक स्त्री भी मिलती हैं।
जी।
फातिमा शेख जो सोशल रिफॉर्मर उस समय की समाज सुधारक मानी जाती हैं, फातिमा शेख पहली मुस्लिम अध्यापिका थी।
बिल्कुल। अच्छा।
जैसे हम सावित्रीबाई फुले के लिए कह रहे हैं कि पहली महिला अध्यापिका, बिल्कुल उसी तरह से पहली मुस्लिम अध्या महिला अध्यापिका फातिमा शेख मानी जाती हैं।
जी। जी। फातिमा शेख।
तो जब सावित्रीबाई फुले ट्रेनिंग कर रही थी, टीचर्स ट्रेनिंग ले रही थी बाहर के इंस्टीट्यूट से, उस इंस्टीट्यूट में उनको मुलाकात होती है फातिमा शेख से और दोनों फिर एक नई राह पर चल पड़ते हैं।
हम्म। जी। जी।
फिर वो बच्चों को पढ़ाना लिखाना पुणे के में ही शुरू कर देते हैं।
हम्म।
उनके इस रूप को देख करके, जो कि ज्योतिबा फुले के ही साथी थे तात्या भिड़े, तात्या भिड़े भिड़ेवाड़ा में एक स्कूल खोलने का प्रयास करते हैं।
हम्म।
कहते हैं कि मैं, और ये सौंप देते हैं इन लोगों को और उसकी, उसको चलाने का काम दे देते हैं सावित्रीबाई और ज्योतिबा को, और खासतौर से फातिमा शेख भी उनके साथ जुड़ जाती हैं। एक और महिला उस वक्त हुआ करती थी सगुना बाई, उनका भी नाम आता है।
जी।
तो ये तीनों मिलकर के इस स्कूल को, क्योंकि कन्या पाठशाला थी वो, ये तीनों मिलकर उस स्कूल को चलाते हैं।
अच्छा। हम्म।
ये नाइन एटीन फोर्टी एट में शुरू हुआ। ये ध्यान देने की बात है कि 1848 में भारत का पहला, पहली कन्या पाठशाला की शुरुआत होती है और जिसको चलाती एक महिला है।
जी।
<laughs> ये अपने आप में थ्रिल करने वाली बात है अपने आप में।
बिल्कुल।
और इसलिए मैं ये बात कह रही हूँ कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह उसके बाद हुआ, 1848 में ये स्कूल खुलता है।
हम्म। जी।
बहुत बाद में, उसके भी 9 साल बाद, जिसको हम पहला स्वतंत्रता का बिगुल कहते हैं।
विद्रोह कहते हैं, हाँ।
<laughs> तो वो शुरुआत, आप सोच लीजिए कि एक महिला के द्वारा उससे भी 9 साल पहले एक शुरुआत हो चुकी थी।
हम्म।
और मैं जब ये बात कह रही हूँ तन्मय, तो ये ध्यान देने की बात है कि इस तरह के कार्य जो कि आगे भी थे, जिसको आमतौर पर केवल समाज सुधार जैसा शब्द कह करके उसे कमतर आंका जाता है, मैं नहीं मानती कि सिर्फ समाज सुधार था, मैं इसे एक राष्ट्र मुक्ति का संदेश मानती हूँ।
जी। बिल्कुल।
और मुझे ऐसा लगता है कि ये राष्ट्र मुक्ति की पहल थी, शुरुआत थी, पहला कदम था।
हम्म। हम्म।
और उस पहले कदम को हमें बहुत ध्यान देना चाहिए, क्योंकि ये एक मुक्ति संबंधी कार्य थे जिसे देखा ही उस तरह से जाना चाहिए।
हम्म। जी।
तो इसलिए ज्योतिबा फुले या सावित्रीबाई फुले मेरे लिए, मेरी दृष्टि में मुक्ति के पहले के पहले कदम बढ़ाने वाले लोगों में से हमारे पास हमारे लोग हैं जिन्होंने शुरुआत की।
हम्म। जी।
बिगुल कह सकती हूँ मैं कि पहला बिगुल इनसे <laughs> शुरू होता है, क्योंकि शिक्षा के बगैर मुक्ति हो ही नहीं सकती है, स्वतंत्र कोई हो ही नहीं सकता है।
हम्म। शुरू हुआ। जी, बिल्कुल। हम्म।
तो वहां से शुरुआत हुई। अच्छा, उस स्कूल की एक मेरा ख्याल है जानना चाहेंगे कि उस स्कूल की विशेषता क्या थी।
जी।
उस स्कूल की कई तीन चार विशेषताएं थी।
हम्म।
एक तो पहली बात कि वो केवल दलितों के लिए, दलित लड़कियों के लिए नहीं था, बल्कि सबके लिए था।
जी।
एक भ्रम है लोगों में कि वो पहला स्कूल केवल दलित लड़कियों के लिए था, जबकि वो सभी के लिए था।
ठीक है।
एक बात।
दूसरी बात उस स्कूल की विशेषता ये थी कि उस ज़माने में जो पहले थोड़े बहुत स्कूल थे, महिला के लिए नहीं लेकिन कुछ स्कूल चल रहे थे, उन स्कूलों में वेद और शास्त्र जो टेक्स्ट जो होते थे हमारे, जो पुराण के टेक्स्ट जिसको हम लोग कहते हैं, उन टेक्स्ट की पढ़ाई हुआ करती थी।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन वो स्कूल पहली बार विज्ञान को भी लेके आता है, समाज विज्ञान को भी लेके आता है, गणित को भी लेके आता है, यानी तवज्जो देता है जितनी नए डिसिप्लिन थे उन सारे डिसिप्लिन्स पर को तवज्जो देता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये बहुत महत्वपूर्ण बात है कि पहली बार उनको लगता है कि केवल उससे काम नहीं चलेगा।
अरे वाह! जी। हम्म।
<laughs> हमारे बच्चों को, हमारे देश के बच्चों को जिस आज़ादी की कल्पना हम कर रहे हैं, परिकल्पना कर रहे हैं, उस आज़ादी के लिए हमारे बच्चों को इस तरह से तैयार करना पड़ेगा और उन्होंने उस तरह से उसकी योजना बनाई।
जी। हम्म।
तीसरी बात जो उसकी विशेषता थी वो आ, उस स्कूल में रात्रिकालीन पाठशाला भी चला करती थी।
हम्म। अच्छा।
रात्रिकालीन पाठशाला किसके लिए? उनके माता-पिता के लिए।
ओह!
जो विद्यार्थी उस समय आते थे वहां पर इस स्कूल में, उनके माता-पिता के लिए रात्रिकालीन पाठशाला चला करती थी, ताकि केवल एक व्यक्ति को शिक्षित नहीं करना बल्कि पूरे समाज को शिक्षित करना, उसके परिवार को शिक्षित करना।
हम्म। जी। हम्म।
और यूं कह सकते हैं इस तरह से समाज की बहुत से दीवारें टूट रही थी, बहुत से जो कुरीतियां थीं वो टूट रही थी, वो दूर हो रही थी।
हम्म। जी।
और वो अकेले एक बच्चे के द्वारा नहीं, एक विद्यार्थी के द्वारा नहीं, बल्कि पूरे परिवार के द्वारा।
बिल्कुल।
तो वो रात्रिकालीन पाठशाला भी चला करती थी। अब जो दूसरा जो एक दूसरी जो भूमिका थी, मैं इसलिए ध्यान दिला रही हूँ कि इन दोनों लोगों ने मिलकर किया क्या हुआ ये कि जब इन लोगों ने इसके साथ साथ स्कूल तो चलाया ही, और 1848 से अठारह सौ बावन के बीच में इन्होंने लगभग अठारह स्कूल खोले, अठारह स्कूल चलाए ऐसे, और उसके लिए एक संचालन समिति बनाई।
हम्म। जी। हम्म। अठारह। अच्छा।
और बड़ी लोकतांत्रिक ढंग से, इसको कहना चाहिए, इससे लोकतांत्रिक ढंग नहीं हो सकता कि बहुत लोकतांत्रिक ढंग से उन्होंने स्कूल के चलाने के लिए एक संचालन समिति बनाई।
बिल्कुल। हम्म। तो क्या मैम उस वक्त ये अंग्रेजों का राज राज था, तो उन्होंने क्या बीच में कुछ दिक्कतें पैदा नहीं की थी?
बिल्कुल। आ, दिक्कतें तो नहीं, लेकिन मैं ये कहूंगी जरूर कि अठारह सौ ये अंग्रेजों ने तो नहीं, लेकिन हमारे देशवासियों ने जरूर, क्योंकि उनके उस समय स्कूल भी महिलाओं का स्कूल जाना, स्कूल चलाना बहुत ही कठिन काम था।
हम्म। अच्छा।
ये अच्छा याद दिलाया तन्वी।
हम्म।
आ, जब वो स्कूल जाती थी पढ़ाने के लिए सावित्रीबाई, तो इस पाठ में भी जिक्र आता है कि जब वो जाती थी तो लोग उनके ऊपर गंदगी फेंकते थे, लोग उनके ऊपर गोबर, कीचड़, पत्थर कुछ भी फेंक देते थे।
जी। हम्म। हम्म। ओह! हम्म।
इसलिए वो अपने थैले में एक साड़ी लेके जाया करती थी। वो जाते ही सबसे पहले बदलती थी कपड़ा, और कपड़ा बदल करके फिर पढ़ाना शुरू कर देती थी।
तो ये मतलब एक आसान नहीं था, रुकावट तो थी, बाधाएं तो बहुत थी और बाधाएं अपनों के बीच से भी आ रही थी। अंग्रेजों का जो हाथ जहाँ तक है तो मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी कि अंग्रेजों के उस समय में अठा ये उन्नीस अठारह सौ सत्रह उन्नीस की बात है, महाराष्ट्र में ही, चूँकि महाराष्ट्र में ही शुरू किया इन्होंने, तो अगर आप इतिहास देखें तो महाराष्ट्र में ही जो एक योजना चल रही थी कि भारत के लोगों को कैसे शिक्षा दी जाए, किस तरह से किया जाए, ऐसे में वहाँ के हैमिल्टन नाम के एक जो वहाँ के जो व्यक्ति थे, जो वहाँ के उस समय गवर्नर हुआ करते थे महाराष्ट्र के, उन्होंने कहा था कि नहीं, भारतीयों को भारत भारतीय भाषाओं में शिक्षा दी जानी चाहिए।
जी। जी। अच्छा।
अगर देखा जाए तो ये एक महत्वपूर्ण बात थी जो उस समय चल रही थी और महाराष्ट्र में बहुत से ऐसे स्कूल भी खोले गए जो मराठी माध्यम के से पढ़ाई होने लगी थी और इस तरह की कोशिशें चल रही थी। लेकिन वही समय था जिस समय एक कुछ बड़ा वर्ग था जो कि अंग्रेजी में शिक्षा को माध्यम बना के चल रहा था, अंग्रेजी माध्यम में पढ़ाई हो, ऐसा लोगों ने सोचा। तो कुल मिलाकर के हमारे देश की जो नींव पड़ी वो कुल मिलाकर के आप सब जानते हैं कि अंग्रेजी की ओर थोड़ा सा झुकाव तो हुआ।
बिल्कुल।
सावित्रीबाई भी अंग्रेजी की ओर झुकी हुई हैं, उनकी कविताएं, उन्होंने तो कविताएं लिखती थी।
जी।
पहली महिला मराठी महिला कवयित्री भी मानी जाती हैं।
अरे वाह!
इनकी किताब, इनका जो इनकी जो किताब, इनका जो कविता आई थी, आप इन, आप पढ़ सकते हैं, आप स्क्रीन पर देख लें।
हुँ।
सावित्रीबाई फुले मराठी की आधुनिक कविता की सूत्रधार मानी जाती हैं। शुरुआती उस दौर में जब महिला, खासकर शुद्ध महिला के लिए पढ़ पाना तकरीबन नामुमकिन था, सावित्रीबाई फुले खुद पढ़ी, हर वर्ग धर्म जात से आती लड़कियों को पढ़ाने के लिए आगे आई। उनका व्यक्तित्व बहुआयामी था। एक कवित्री भी थी जिन्होंने मराठी साहित्य में बहुत बड़ी भूमिका निभाई और कवित्री होते काव्य साहित्य का उन्होंने रूप भी बदला। ये देखिए पढ़ाते हुए उनका चित्र आप देख सकते हैं, एक काल्पनिक चित्र है, जाहिर है उनके उस समय बनाया गया है पढ़ाते हुए।
जी।
मराठी कविता की पहली कवित्री होने के होते हुए उन्होंने उनका जो पहला संग्रह आया वो का, काव्य फुले नाम से प्रकाशित हुआ।
जी।
काव्य फुले उसका नाम था और वो उस वक्त तेईस वर्ष की हुआ करती थी, बहुत ही छोटी थी।
हुँ।
और ये जो एक कविता देखिए आप सामने, अंग्रेजी मैया अंग्रेजी मैया शूद्रों को मुक्ति दिलावे दिलो जान से अंग्रेजी मैया, अब नहीं है मुगलाई नहीं बचा अब पेशवाई, मूर्खशाही अंग्रेजी मैया तूने तोड़ डाली जंजीर पशुता की, इंसानियत की बौछार सारे शूद्र जनों पर। इसको पढ़ते हुए हो सकता है कहीं पर आप अटक रहे हो साथियों, आप लोग एक बार ध्यान दीजिएगा कि ये जो कुछ भी मिला है, जाहिर है इतना संजो कर तो नहीं रखा गया था और कुछ लोगों ने नेट पर इंटरनेट पर इसको डाल दिया और ये चीज़ें दिख रही हैं।
जी।
हो सकता है कि वास्तविक स्वरूप ये ना भी हो, हो सकता है थोड़ा भिन्न भी हो, लेकिन अब इन्हीं के नाम से और ये हमारे पास मौजूद है, क्योंकि और कोई संग्रह तो इस तरह से मिलना संभव नहीं है।
अच्छा। बिल्कुल। जी।
तो इस इस तरह इस थोड़े बहुत आपको इसमें कहीं दिखाई पड़ेगा कॉमा, फुल स्टॉप, इस तरह की कमियां आपको दिखाई पड़ेंगी। मैं सिर्फ इस कविता को कोट इसलिए कर रही हूँ कि अंग्रेजी मैया, अंग्रेजी मैया, अंग्रेजी को उन्होंने बहुत महत्व दिया था।
जी।
उस समय हैमिल्टन जो थे, उसी समय जो वहाँ की गवर्नर थे, उन्होंने अंग्रेजी को नहीं उतना महत्व दिया था, लेकिन उन्होंने एक विषय के रूप में महत्व दिया था, उन्होंने माध्यम के रूप में महत्व नहीं दिया था अंग्रेजी को।
हुँ। जी। हुँ।
हो सकता है सावित्रीबाई भी माध्यम के रूप में ना कह रही हूँ, लेकिन विषय के रूप में कह रही हूँ, ये हम मान के चलते हैं।
बिल्कुल। जी।
तो इन्होंने अंग्रेजी और अंग्रेजी शिक्षा, और इनका अंग्रेजी से शायद उद्देश्य ये भी था कि जितनी आधुनिक आ, कह सकते हैं कि जो जिसको डिसिप्लिन हम कहते हैं, उन सारे डिसिप्लिन को हमें जानना चाहिए, समझना चाहिए, और वो शायद अंग्रेजी के द्वारा आ सकता है।
हुँ। हुँ। जी। बिल्कुल। हो सकता
इसके पीछे रीजन ये भी रहा हो।
जी।
तो अंग्रेजों ने तो नहीं, लेकिन हमारे अपने लोगों ने काफी विरोध किया, ये अपने आप में समझने की बात है।
मैम, हम एक चीज़ और जानना चाहेंगे, तो अ, क्या उस वक़्त सावित्रीबाई फुले अंग्रेज़ी भी पढ़ाती थी अपने स्कूल्स में और मराठी भी पढ़ाती थी क्योंकि दोनों ही भाषाएँ हैं?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, दोनों पढ़ाती थी वो, क्योंकि मराठी उस समय जाहिर है कि हमारे जो स्टूडेंट्स उस समय जो विद्यार्थी आते रहे होंगे, वो उनको तो उनकी अंग्रेजी इतनी मजबूत तो नहीं रही होगी, तो माध्यम तो मराठी ही था और ज़्यादातर, लेकिन अंग्रेजी भी पढ़ाई जाती थी और अंग्रेजी बाकायदा मैंने कहा कि सारे उसके अपने स्वरूप के साथ आती थी और अंग्रेजी साहित्य भी पढ़ाया जाता था।
हुँ। अच्छा।
वो खुद भी बहुत पढ़ी हुई थी, खुद भी उन्होंने अंग्रेजी अच्छे से सीखी थी और उनका शौक था।
हुँ।
और, और ज्योतिबा फुले भी बहुत जानकार व्यक्ति थे अंग्रेजी के, तो उन्होंने भी उस, उन्होंने उनको सिखाया और बताया। तो ये दोनों भाषाएं उस स्कूल में पढ़ाई जाती थी, बाकायदा विषय के तौर पर पढ़ाई जाती थी और अच्छे से, मतलब क्योंकि अंग्रेजी को महत्व देती थी।
तो विषय के तौर पे अंग्रेज़ी पढ़ाई जाती थी। जी। मैम अ, आपने हमें ये भी बताया कि जब सावित्रीबाई अ, का विवाह हुआ था ज्योतिबाई से अ, तो वो वो जो किताब थी जो उनके पिताजी ने छीन ली थी, वो वो लेकर आई थी।
हम्म बिल्कुल।
क्या हम जान सकते हैं कि वो कौन-सी किताब थी?
आ, ये तो मैं नहीं बता पाऊंगी कि कौन सी थी, लेकिन एक जो रीडर बच्चों के लिए जो रीडर थी, और बच्चों के लिए जो चित्रात्मक रीडर नहीं होते हैं, चित्र दिए होते हैं, अंग्रेजी की थी वो, तो चित्र काफी थे उसमें, तो एक अंग्रेज ने ही चूंकि उनको दे दिया था, पकड़ा दिया था, तो लेती आई थी और उसका ऐसा कहा जाता है, ये ये जानकारी ऐसा ऐसी मिली हुई है।
जी, जी, जी। हुँ। अच्छा। हुँ।
तो उसको ये महत्वपूर्ण बात है कि जिसको पिता ने हटा दिया था उसको उन्होंने संभाल के रखा और उनके मन में कहीं थी योजना कि जब भी अवसर मिलेगा तो वो पढ़ लेंगी, और ज्योतिबा फाई ज्योतिबा फुले के साथ ही अवसर उनको मिल गया और उन्होंने पढ़ाई अपनी शुरू की।
पढ़ेंगी। बिल्कुल। जी।
तो इस रूप में काफी महत्वपूर्ण है जो इन, इन दोनों का जीवन। आ, मैं अगर अब तीसरी बात पर आ जाऊं कि जब अगर इसके बाद की क्या कड़ी क्या रही, मेरा ख्याल है हमारे विद्यार्थियों को ये जानना चाहिए कि सावित्रीबाई फुले और ज्योतिबा फुले इन दोनों ने मिलकर जो जिस राह पर ये लोग जो चले, तो क्या ये जैसा कि मैंने बताया कि अठारह सौ सत्तावन से भी पहले ये बिगुल शुरुआत हो गई थी, क्या इस इस दौर में इसके पहले कुछ हुआ या इसके बाद कुछ हुआ कि नहीं, इस राह पर आगे क्या हुआ या इस राह के पीछे क्या था?
जी।
अगर मैं ये जरा सा जानना चाहूँ या हमारे विद्यार्थियों को, को बताना चाहूँ तो मैं ध्यान दिलाना चाहूंगी कि ये वही दौर था जिस समय ये, क्योंकि मैं जब बात कर रही हूँ अठारह सौ चालीस और अड़तालीस की बात कर रही हूँ, ये वो दौर था उससे बहुत पहले अगर मैं देखती हूँ कहूँ तो बारहवीं सदी में, मैं इसको जोड़ना चाहूंगी उससे कि बारहवीं सदी में अक्क महादेवी जैसी स्त्रियां बिना संस्थान के, क्योंकि वो एक कह सकते हैं दरो दीवार की संस्थान तो उनके पास नहीं थी, लेकिन वो भी यही काम कर रही थी।
जी। हम्म। जी।
वो बिल्कुल बारहवीं सदी में अक्क महादेवी ने जो बात कही है, अक्क महादेवी ने बहुत कहा ना कि ढील अपने मोहपाश, भूख को छोड़ दो, अपने मोहपाश को भूल जाओ, इन सब को त्याग कर संतों के साथ बैठ जाओ और संतों से कुछ पढ़ो और सीखो और जानो।
बारहवीं सदी में। हम्म।
उन्होंने अपना घर छोड़ दिया था, अपने मोह त्याग दिए थे, अपने रिश्ते, अपने प्यार या यूं कहो परिवार के रिश्ते, सब कुछ त्याग कर वो सड़क पर आ गई थी। अगर हम जोड़ना चाहें तो हमें जोड़ना चाहिए, जानना चाहिए कि कहीं ये आवाज क्या वहां से जुड़ रही थी, क्या सावित्रीबाई फुले को या ज्योतिबा फुले को वहां से कहीं उनको ये आंच मिली थी क्या? निश्चित रूप से मिली होगी, क्योंकि उन्होंने जो अपनी शुरुआत उस समय की थी और जिस रूप में ये लोग जाने गए बिना किसी संस्थान के, उन्होंने दीवार वाली संस्थान तो नहीं बनाए जैसा कि सावित्रीबाई फुले बना सकी, ज्योतिबा बाई फुले बना सके, लेकिन वो, वो नहीं बना पाई होंगी, लेकिन उस समय उन्होंने एक बिगुल छोड़ा था।
जी। बना सके।
ऐसे बहुत सी और स्त्रियों के नाम आएंगे, लेकिन मैं मोटे मोटे दो तीन लोगों के बारे में बताना चाह रही हूँ। चौदहवीं सदी की ललदेद का ही को याद कर लीजिए, उन्होंने बंद सांकल की द्वार खुलेगी बंद सांकल की द्वार, उनकी कविता में ये जिक्र लाइन आती है कि खुलेगी बंद सांकल की द्वार।
जी।
ये क्या है बंद सांकल? ये सारी बंद सांकल जाहिर है कि एक एक कहीं एक बंधन, कहीं एक कह सकते हैं कि बहुत तरह के रोक टोक के बीच जो स्त्रियां रह रही थी, और बहुत तरह की अज्ञान के बीच रह रही थी, उस अज्ञान, उस रोक टोक के सांकल को खुलने की बात वो करती हैं।
जी।
जब वो मोह पाश के टूटने की बात करती हैं तो एक पाश नहीं है, एक पाश मतलब बंधन, तो एक बंधन नहीं है, न जाने कितने तरह के बंधनों के टूटने की बात वो कर रही हैं।
बिल्कुल।
तो ये सारे लोग जब ये टूटने की बात कर रहे हैं और किसके साथ बैठकर, शिक्षा के माध्यम, केवल शिक्षा एकमात्र राह है जिसकी राह पर चलकर उनको लगता है कि ये टूट सकता है और ये छोड़ा जा सकता है और हमें एक अपनी राह मिल सकती है जिसे हम स्वतंत्रता की राह कह सकते हैं।
हुँ।
और ये वो उस समय चल रहा था।
हुँ।
बिल्कुल इसी तरह से अगर मैं जोड़ना चाहूँ धीरे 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 बहुत से लोग और आए, बहुत तरह के लोग आए।
हुँ।
अगर सोलहवीं सदी को मैं याद करूँ तो मीरा, कौन नहीं जानता है मीरा को?
हुँ, मीराबाई। जी।
मीरा भी जब कहती है संतन ढिग बैठी बैठी लोक लाज खोई, <laughs> वो ये कहती है ना, संतन ढिग मतलब संतों के साथ संत कौन है, उनके शिक्षक हैं।
जी, जी। जी।
<laughs> वो शिक्षकों के साथ बैठ करके उन्होंने वो बहुत अपमान भी उनको सहना पड़ा।
हुँ।
समाज ने उसको सामान्य ढंग से नहीं लिया, समाज ने उसको यूँ ही स्वीकार नहीं कर लिया, लेकिन उस सारे उसके बाद भी वो काम वो करते रहे, उससे पीछे नहीं हटे और उन्होंने बाकायदा अपनी राह पर एक राह बनाई।
जी। हुँ। जी।
तो मैं जब इन तीनों के नाम ले रही हूँ तो कहीं ना कहीं सावित्रीबाई फुले जैसी स्त्रियों को इन सब के बारे में जरूर जानकारी रही होगी, पढ़ी लिखी स्त्री थी ये, और जरूर जानकारी रही होगी, कहीं ना कहीं एक आँच सी मिलती होगी, कहीं ना कहीं एक कड़ी सी बनती होगी, एक चेन सी बनाती चली गई, एक राह सी बनती आई।
हुँ। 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 हुँ।
पीछे की राह अगर उसको मैं कहूँ तो पीछे से एक राह बनाती हुई उनको दिख रही थी, जिसको एक पगडंडी हल्की सी कह सकते हैं, जरा सी मध्यम सी रोशनी, <laughs> उस मध्यम सी रोशनी इस पर वह देखती हुई आगे बढ़ती चली गई, ये राह उनकी बनती चली गई।
हुँ। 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 बिल्कुल।
लेकिन ये भी महत्वपूर्ण है कि 1880 में जब उन्होंने ये किया, उसके बाद क्या हुआ?
हुँ। जी।
अठारह सॉरी अठारह सौ अड़तालीस में जब उन्होंने स्कूल खोला, जाहिर है उनकी मृत्यु तो बाद में हुई, उन्होंने एक बल्कि उनके अपने घर में ही एक द प्रिवेंशन ऑफ बच्चों के प्रिवेंशन, बाल रक्षक, जो बच्चे पैदा होते थे वो तुरंत ही मर जाते थे, उनको ना कोई, अगर उनको सुरक्षा गृह ना मिले तो उन्होंने अपने घर में ही एक सुरक्षा गृह खोल रखा था।
हुँ। हुँ। जी। हुँ। जी।
तो अपने घर, उन घर में ही ये इन्फेंटिसाइड खोल रखा था, जिसमें बच्चों की रक्षा के लिए विधवाएं भी कई बार उस समय कहीं और बच्चा पैदा कर सकना उनके लिए मुश्किल था, वो समाज ऐसा नहीं था कि स्वीकार कर पाए।
अच्छा। जी। हुँ।
तो ऐसे लोगों के लिए उन्होंने घर खोल, ऐसा अपने घर में ही ये जगह दे रखी थी।
जी।
और बल्कि उन्हीं में से एक बच्चा यशवंत नाम के बच्चे को, क्योंकि कई लोग छोड़ भी जाते थे बच्चों को, चली गई अब छोड़ गए बच्चों को, तो उन बच्चों को पालना भी इन्हीं लोगों का काम था।
हुँ। हुँ। ओह!
तो यशवंत नाम के उस बच्चे को उन्होंने गोद भी ले रखा था और उन्होंने आगे उसको पढ़ाया लिखाया बड़ा किया।
अच्छा। हुँ।
तो इस तरह के काम भी ये उस समय सावित्रीबाई ने किए, मामूली बात नहीं है ये।
बिल्कुल भी नहीं।
अठारह सौ तिहत्तर के आसपास का वो समय होगा जब एक सारे अठारह स्कूलों की जो संचालन समिति की पहली महिला अध्यक्षा भी बनी, पहली महिला महिला अध्यक्षा।
हुँ।
बच्चों आपको याद होगा, आप तो हिस्ट्री भी पढ़ते हो, इतिहास पढ़ते हो, आपको पता होगा कि कांग्रेस का पहले कांग्रेस के अधिवेशन की जो पहली महिला ने अध्यक्षता की, एनी बेसेंट थी वो। और कब किया था?
जी, जी।
1917 में किया था। <laughs> और इन्होंने बहुत पहले अठारह सौ उन्नीसवीं सदी में किया। तो ये अपने आप में बड़ी बहुत महत्वपूर्ण बात है कि एक महिला उस समय ये काम कर रही थी और इन्फेंटिसाइड चला रही थी। उस महिला, ये महिला और बहुत से काम, कई तरह के काम, प्लेग के लिए, बल्कि उन्होंने जो अठारह सौ छियानवे में एक क्लिनिक खोला, प्लेग उस समय फैला हुआ था और उसमें लोगों की देखरेख करती थी।
जी।
इसी दौरान उनकी मृत्यु भी हुई, अठारह सौ सत्तानवे में उनकी मृत्यु हो गई।
जी।
कारण प्लेग ही था, क्योंकि किसी को सेवा करते हुए उनको भी पकड़ लिया प्लेग ने और फिर वो नहीं बची।
जी।
तो मतलब सेवा करते हुए अंततः वो चली गई। ये अपने आप में महत्वपूर्ण है। मैं याद इसलिए दिला रही हूँ कि अठारह सौ अड़तालीस में उन्होंने ये स्कूल खोला, अठारह सौ उनचास में पहला माध्यमिक, सॉरी, विश्वविद्यालय आयोग पहला शुरू होता है, अंग्रेज ने शुरू किया जिसको कलकत्ता में, यानी 48 में ही, उससे पहले वो शुरू कर चुकी थी एक स्कूल, लेकिन उनचास में ये शुरू होता है।
जी।
ये महत्वपूर्ण बात है कि अंग्रेज भी इस तरह के काम बहुत ज्यादा नहीं कर पा रहे थे जिस जो उस समय उस भारतीय महिला ने किया ज्योतिबा फुले के साथ मिलकर।
कर दिखाया।
मैं इसलिए बार बार ज्योतिबा फुले का नाम ले रही हूँ कि पति के उस समय उस समय उसके उनके पति ने इतनी सहायता की, उनका साथ दिया, ये मामूली बात नहीं थी।
हुँ। बिल्कुल भी नहीं।
ये आज भी बहुत कम लोगों में दिखाई पड़ता है।
जी।
हमेशा वर्तमान से अगर हम जोड़ कर देखें तो आज भी हमारे आसपास बहुत कम देखने को ऐसा मिलता है, लेकिन उस समय उन्होंने किया।
जी।
उस समय रमाबाई जैसे लोग भी आए, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर देख लीजिए। रमाबाई ने अठारह सौ अट्ठावन से 1922 का समय का समय है। महिला शिक्षा की महान योद्धा थी रमाबाई, स्क्रीन पर आप देख लीजिए। उन्होंने उन्नीस सौ अठारह सौ अट्ठानवे ईस्वी में पुणे के पास खेड़ गांव में उन्होंने भी एक मिशन स्थापित किया, वो विधवाओं के लिए था।
जी।
वहां स्वतंत्रता की शिक्षा दी जाती थी, लकड़ी की चीजें बनाने की शिक्षा दी जाती थी, छापा खाना उन पहला चलाने की कुशलता भी सिखाई जाती थी।
हुँ।
आपको हैरानी होगी कि आज के समय में इस आधुनिक युग में भी छापा खाना चलाने की शिक्षा स्त्रियों को नहीं दी जाती है। <laughs> उस समय रमाबाई ने ये काम किया। उस अठा ये 19वीं सदी की बात है, अठारह सौ अट्ठावन से 1922 का बीच का समय, अठारह सौ अट्ठानवे में उन्होंने ये काम किया।
जी। जी।
बहुत बड़ी बात है।
बहुत बड़ी बात है।
स्वतंत्रता की शिक्षा भी दे रही थी।
हुँ।
मैं साथियों, जब स्वतंत्रता की शिक्षा, मैंने शुरू में ये बात कही कि मैं मानती हूँ कि ये सारे काम जो थे एक स्वतंत्रता की राह वाले थे, तो स्वतंत्रता की दरअसल शिक्षा देनी चाहिए कायदे से।
हुँ। जी।
उस दौर में स्वतंत्रता की शिक्षा दी जाती थी, ये महत्वपूर्ण बात है।
हुँ। हुँ।
हम लोग स्वतंत्रता आंदोलन तो जरूर पढ़ाते हैं <laughs> लेकिन हम स्वतंत्रता है क्या चीज, इसकी भी शिक्षा देनी बहुत जरूरी चीज है।
हुँ। हुँ।
और मैं समझती हूँ इसको आप सब लोगों को सोचना चाहिए, समझना चाहिए, क्योंकि जो दरअसल स्वतंत्रता बहुत कुछ है, एक बात नहीं, लेकिन एक बात सिर्फ आपसे मैं आपसे कहूँ तो ये कि जो स्वतंत्र होता है ना, अगर मैं स्वतंत्र महसूस कर रही हूँ तो मैं अपने आसपास को परतंत्र रख ही नहीं सकती।
हुँ। जी।
अगर स्वतंत्रता हमें मिली है तो हमारी स्त्री कैसे परतंत्र रह सकती है, हमारा आम आदमी कैसे परतंत्र रह सकता है, पशु पक्षी कैसे परतंत्र रह सकते हैं।
बिल्कुल। जी। हुँ।
तो सही मायने में हम स्वतंत्र नहीं हुए अगर ऐसा है तो।
हुँ।
तो स्वतंत्रता मतलब सबकी स्वतंत्रता, कोई एक नहीं।
जी।
हमारे आसपास चाहे वो प्रकृति हो, चाहे पशु हो, पक्षी हो, मनुष्य हो, कोई भी हो, सबकी स्वतंत्रता हमारे लिए उतनी ही अहम होगी अगर हम स्वतंत्र हैं तो, अन्यथा हम सब परतंत्र हैं और किसी एक दिन परतंत्रता की राह पर फिर चल पड़ेंगे अगर ऐसा हुआ तो, अगर हमने ये ध्यान नहीं दिया तो।
हुँ। जी। हुँ। जी।
ये सब चीजें महत्वपूर्ण है। तो अभी रमाबाई का जिक्र मैंने किया।
जी।
साथियों याद करिए, ये वही समय है जब एनी बेसेंट जैसे लोग आए, वही समय है जब सरोजनी नायडू जैसे लोग आए, सुचेता कृपलानी जैसे लोग आए, नई तालीम की स्थिति की संरचना उस समय हो रही थी।
जी। हुँ। जी। हुँ।
बल्कि गांधी ने नई तालीम की जब स्थापना हो रही थी तो सुचेता कृपलानी के एक स्कूल में जाने की अपनी इच्छा प्रकट की थी।
हुँ। हुँ। जी।
और गांधी जी ने ही सुचेता कृपलानी से कहा था, सुचेता जी मैं आपके स्कूल का दौरा करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा क्यों, क्या देखना चाहेंगे, क्या पूछना चाहेंगे मेरे बच्चों से? तो उन्होंने कहा मैं आपके बच्चों से एक सवाल करना चाहूँगा कि अगर आज आपको एक सेब कोई व्यक्ति चार आने में खरीदता है और एक रुपए में बेच देता है तो उसे क्या मिलेगा?
हुँ। जी। हुँ।
तो सुचेता जी ने कहा मेरे ख्याल है मेरे बच्चे जवाब दे पाएंगे। <laughs> तो उन्होंने कहा नहीं, मैं आपके बच्चों से यह जवाब चाहता हूं कि वह कह सकें कि उन्हें जेल मिलेगी, क्योंकि चार आने की चीज खरीद कर एक रुपए में बेचने का, यानी कि इतना मुनाफा कमाने का, इतना ज्यादा फायदा कमाने का अधिकार किसी को भी नहीं है।
ओह! हुँ। हुँ।
अगर कोई ऐसा काम करता है तो ये क्राइम है, <laughs> ये अपराध है, और अपराध है तो उसे जेल मिलनी चाहिए। <laughs> ये इस तरह की चिंतन क्षमता अगर हमारे आज के बच्चों में पैदा नहीं हो पा रही है तो वो हमारे आज़ाद भारत के मुताबिक बच्चे नहीं बन पा रहे हैं।
हुँ।
हमारा एनईपी 2020 में भी भूमिका में ही उसके लिखा गया है कि हम एक स्वतंत्र चिंतक पैदा करना चाहते हैं, हमारे बच्चे अपनी स्वतंत्र चिंतन कर सकें, अपनी राह बना सकें, अपने ढंग से सोच सकें।
जी। हुँ। जी।
ये हमारा अभी की शिक्षा नीति भी कह रही है, पहले भी कहती रही है, लेकिन अभी और जोर देकर इस बात को कहा गया है।
जी।
तो हमें ध्यान देना चाहिए कि स्वतंत्र चिंतक बनाना या स्वतंत्र चिंतन की राह पर चलने वाला कौन होगा? वो वही होगा जो खुद भी स्वतंत्र हो और दूसरों को भी स्वतंत्र होने दे हो, नहीं तो हम किसी एक दूसरी राह पर चल पड़ेंगे।
बिल्कुल।
तो ये तमाम चीजें हैं जिस पर उन्होंने गौर किया और बहुत सी और महिलाओं ने काम किया। तो ये वो दौर था।
जी।
और अब अगर मैं थोड़ा सा ज्योतिबा जी के बारे में बात करूं, उनके पति जो उनके साथ चल रहे थे वो किस तरह से कैसे कैसे उनके सह, सहधर्मी रहे होंगे, उनके साथी कैसे बन पाए होंगे, कैसे व्यक्ति थे।
जी।
उनका पहला ही वाक्य आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। उनका आदर्श जीवन के बारे में, आदर्श परिवार के बारे में क्या राय है, आप पहली पंक्तियां पढ़कर देख सकते हैं कि जिस परिवार में पिता बौद्ध, माता ईसाई, बेटी मुसलमान और बेटा सत्यधर्मी हो, वह परिवार एक आदर्श परिवार है। <laughs> बहुत ही सुंदर बात कही है इन्होंने। अब जाहिर है कि जरूरी नहीं है कि खोज खोज के कई धर्मों के लोगों को परिवार का हिस्सा बनाया जाए, नहीं। मैं इसको अगर इस ढंग से देखूं कि हमारा पूरा देश एक परिवार है।
जी।
अगर पूरा देश एक परिवार है तो उस पूरे देश में कोई बौद्ध है, कोई ईसाई है, कोई मुसलमान है, कोई हिंदू है, कोई सत्य, तमाम तरह के लोग मिले, कोई स्त्री है, कोई पुरुष है, वो सब हमारे परिवार का हिस्सा है, वो हम हैं।
बिल्कुल। हम्म।
तन्वी, मैं इस बात को कहते हुए मुझे ध्यान दिलाना चाहूंगी अपने विद्यार्थियों का कि हमारा संविधान कहता है कि वी वी द पीपल, हम भारत हम भारत के वासी हैं, हम भारतवासी।
We the जी।
जब वी द पीपल हम कहते हैं हम, तो हम में ये सब होते हैं।
बिल्कुल।
हम कभी भी अकेला नहीं होगा।
नहीं।
हम हमेशा कभी किसी को वे की नजर से नहीं देखेगा, वे की दृष्टि से या अन्य की दृष्टि से नहीं देखेगा, हमेशा एक पहले दर्जे का नागरिक बनकर ही देखेगा।
जी।
और हर व्यक्ति पहले दर्जे का नागरिक है, कोई दूसरे दर्जे का नागरिक नहीं है।
जी।
अगर हम पहले दर्जे के नागरिक हैं तो वे भी पहले दर्जे के नागरिक हैं।
जी।
उन्हें वे कहना अपने आप में उनका अपमान करना है, किसी का भी वे कहना, किसी को भी, वो हम हैं, चाहे वो स्त्री हो, पुरुष हो या कोई अन्य धर्म हो, अन्य जाति हो, ये सारे हम हैं, हम हैं।
बिल्कुल।
तो हम होकर के उनको देख पाना, समझना, ये हमारी पहले ही वाक्य में इन्होंने ये बात कही है, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। दूसरी बात जहां जो आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर, अठारह सौ तिरासी में ज्योतिबा फुले अपने बहुचर्चित ग्रंथ शेतकऱ्यांचा आसूड के उपोद्घात में लिखते हैं, उपोद्घात मतलब उनके शुरुआती पेज में, विद्या बिना मति गई, मति बिना नीति गई, नीति बिना गति गई, गति बिना वित्त गया, वित्त बिना शूद्र गए, इतने अनर्थ एक अविद्या ने किए। <laughs> ये उनकी कविता है और उन्होंने कविता की भूमिका में ये बात बल्कि कही है उन्होंने कि विद्या अगर हम शिक्षा नहीं होती है हमारे सामने, ये सारी स्थितियां कब आएंगी? हम हम वे की नजर में हम क्यों देखते रहेंगे किसी को, दूसरे को अन्य की तरह क्यों देखेंगे? तब जब हम अशिक्षित हैं।
बिल्कुल।
अगर हम अशिक्षित हैं तो हमारी बुद्धि काम नहीं करेगी, मति बुद्धि नहीं काम करेगी, हमारी कोई नीति भी नहीं होगी, हमारी अपनी अपनी नीति भी नहीं बना पाएंगे, अपना नियम भी नहीं बना पाएंगे, अपने अपने शास्त्र भी नहीं बना पाएंगे। नीति बिना गति गई, अगर हमने कोई नीति नहीं बनाई, हमारे जीवन जीवन का कोई नीति नहीं बना, आदर्श नहीं बना, तो हम हमें कहीं भी कोई राह नहीं मिल सकती है, गति नहीं मिल सकती है। गति बिना वित्त गया, अगर हमारी कोई गति नहीं होगी, हमारी प्रगति नहीं होगी, तो हम वित्त, वित्त मतलब धन, फिर हमें अर्थ भी नहीं मिलेगा, आर्थिक स्वतंत्रता भी नहीं मिलेगी।
धन। जी।
वित्त बिना शूद्र गए, और अर्थ अगर किसी को नहीं मिला तो शूद्रों की तो कोई मुक्ति नहीं है, जो दलित जाति है उसकी कोई मुक्ति नहीं है।
बिल्कुल।
इतने अनर्थ होंगे एक अविद्या से, एक अशिक्षा से। अगर हम अशिक्षित रह जाते हैं तो ये सारे अनर्थ हमारे बीच होंगे। ये पंक्तियां जो हैं इस मायने में महत्वपूर्ण है कि आ, मैं मैं बाद में आऊंगी दूसरी पंक्तियों पर। आ, मैं ये बता दूं कि ये इसलिए महत्वपूर्ण है कि मैं जब हम राष्ट्र मुक्ति की कल्पना करते हैं, हमारा देश कैसा हो, कैसा कैसी मुक्ति हो, तो केवल एक मुक्ति यानी केवल आ, किसी खास किसी मुगलों से मुक्ति पा लेना, ब्रिटिशों से मुक्ति, अंग्रेजों से मुक्ति पा लेना, यह मात्र मुक्ति नहीं है, यह मात्र स्वतंत्रता नहीं है।
जी।
स्वतंत्रता या मुक्ति वो होगी जब हम आर्थिक रूप से भी स्वतंत्र हों, हम राजनीतिक रूप से भी स्वतंत्र सोचने वाले हों, है ना, सामाजिक रूप से भी स्वतंत्र हो, यानी समाज की कुरीतियां जो हैं उसमें अभी भी कुरीतियां शामिल हैं तो हम पूरी तरह से स्वतंत्र नहीं हैं।
नहीं।
स्वतंत्रता या राष्ट्र मुक्ति सामाजिक भी होती है, राजनीतिक भी होती है और आर्थिक भी होती है। इन तीनों के बगैर राष्ट्र की मुक्ति नहीं हो सकती है।
नहीं होती।
तो ये अपने आप में महत्वपूर्ण है। मैं मैं ध्यान दिलाना चाहूंगी कि इसके लिए महात्मा ज्योतिबा फुले ने क्या कहा है। ज्योतिबा फुले ने एक बात महत्वपूर्ण कही है कि स्त्री शिक्षा के दरवाजे पुरुषों ने इसलिए बंद कर रखे हैं कि वह मानवीय अधिकारों को न समझ पाए। <laughs> जैसी स्वतंत्रता पुरुष लेता है वैसी ही स्वतंत्रता स्त्री ले तो पुरुषों के लिए अलग नियम और स्त्रियों के लिए अलग नियम, नियम यह पक्षपात है।
जी।
उस समय ज्योतिबा जैसा व्यक्ति 19वीं सदी में ये बात कह रहा है, बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि आ, केवल वो अपनी पत्नी के लिए नहीं बल्कि पूरे देश की स्त्रियों के लिए बात कह रहा है। तो सभी के लिए एक नियम होना चाहिए। ये जो दूसरा बिंदु है, विद्यार्थियों आप ध्यान दीजिए, उस वक्त कहते हैं ये ज्योतिबा कहलवाते हैं स्त्री से, स्त्रियों की जब विवाह होता है, हमारे यहाँ एक विवाह में एक परंपरा होती है और एक रस्म होती है कि आठ वचन निर्वाह का एक पंडित जो होता है वो करवाता है कि आठ वचन बोलो कि तुम ये करोगे, लड़की से भी कहता है और लड़के से भी कहता है। तो उस उस तरह के आठ वचनों को ज्योतिबा जी अस्वीकार कर देते हैं।
अच्छा।
वो कहते हैं कि ये पुरुष प्रधान बनाया गया है, हमें नए वचन बनाने पड़ेंगे। उसी वचन का यह हिस्सा है दूसरा, जिसको इन्होंने कहा कि स्त्रियां क्या कहेंगी अपने पुरुषों से, वो ये कहेंगी कि स्वतंत्रता का अनुभव हम स्त्रियों को है ही नहीं।
इस बात की आज शपथ लो, अपने वो पति से कह रही है कि इस बात की आज शपथ लो कि स्त्री को उसका अधिकार दोगे। <laughs> ये स्त्री से ये कहलवाते हैं बजाय इसके कि तुम घूमने जाओगे तो मुझसे पूछ के जाओगे, ये तमाम जो आठ वचन होते हैं ना <laughs> कि किसी और अन्य की तरफ ध्यान दृष्टि नहीं डालोगे, ये तमाम वचन निभाए जाते हैं, कहलवाए जाते हैं।
जी। हम्म। जी।
तो उसकी जगह पर इतना आधुनिक, इतनी इतनी दूरदर्शी दृष्टि थी, उसकी जगह पर उन्होंने ये वचन लेने को उस समय अपने जितने भी विवाह भी करवाते थे, समाज सुधारक उनको कहा गया है, तो उन्होंने बहुत से काम ऐसे करवाए हैं, तो उसकी जगह पर यह वाक्य वो कहलवाते थे कि स्त्रियां ये कहेंगी कि हमें क्या स्त्री को उसका अधिकार दोगे, ये शपथ लो और उसे अपनी स्वतंत्रता का अनुभव करने दोगे।
जी।
यह आकांक्षा सिर्फ स्त्री की नहीं, वधू की नहीं, यानी कि एक दुल्हन की ही नहीं है, गुलामी से मुक्ति चाहने वाली हर स्त्री की थी। ये ज्योतिबा कहलवाते हैं और सुधा अरोड़ा जी ने अपने इस पाठ में ज्योतिबा पर जो लिखा है उसमें ये बात कही भी है। इसी पाठ में ज्योतिबा जी एक और बात कहते हैं कि जब उनको लोगों ने, क्योंकि बहुत तरह के उन्होंने इस तरह के काम किए जिसके कारण उनको महात्मा संबोधन दिया गया, उनको महात्मा जब संबोधन दिया गया तो उन्होंने कहा कि मुझे महात्मा कहकर मेरे संघर्ष को पूर्ण विराम मत दीजिए।
जी। जी।
जब व्यक्ति मठाधीश बन जाता है तब वह संघर्ष नहीं कर सकता, इसलिए आप सब साधारण जन ही रहने दें, मुझे अपने बीच से अलग न करें।
हम्म।
ये बहुत महत्वपूर्ण दो बातों, दो दृष्टियों से है।
जी।
पहली बात तो इस दृष्टि से कि किसी को महात्मा कहना निश्चित रूप से अपने से अलग कर देना, एक तो ये।
जी।
दूसरी दृष्टि ये कि जब हम पूर्ण पूर्ण मान लेते हैं किसी को तो उसमें फिर फिर उसको आगे का विकास कैसे करेगा।
बिल्कुल।
<laughs> आजकल इसको उस रूप में भी देखना चाहिए कि जब हम सौ नंबर दे देते हैं किसी को सौ में से, तो बेचारा अब आगे क्या पढ़ेगा।
हम्म। पर मैम बहुत सारे लोग अगर किसी को आप महात्मा आज के युग में कहो तो वो वो जो टैग है वो वो रख लेंगे, वो ये नहीं कहेंगे जो उस वक्त ज्योतिबा फुले ने कहा।
हाँ, आराम से, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ये आत्मचिंतन करने वाला व्यक्ति ही कह पाएगा ना, क्योंकि वो जब समाज को अच्छे से देख पाता है, ये जो देखो दृष्टि जब मिलती है ना, सचमुच दृष्टि है अगर किसी के पास, तो केवल वो समाज को या दूसरे को नहीं देखेगा बल्कि अपने को भी देखेगा, वो वो अपनी तरफ भी नजर डालेगा।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल। तो इससे व्यक्ति का स्वभाव पता चलता है।
बिल्कुल। तो महात्मा इस अर्थ में ये जब कहते हैं कि हमें अलग ना मानो, ये बहुत महत्वपूर्ण है।
जी।
और ये उन्होंने बाद में चल करके ये जो आप देख पा रहे हैं कि हम स्क्रीन पर जो स्कूल खोला उन्होंने, लड़कियों की शिक्षा की पहली पाठशाला तीन हजार सालों के इतिहास में यह पहली बार यह हुआ था। तो ये सारी बातों के साथ साथ मैं कहना ये चाहूंगी इसके बाद कि हम सारी चीजों को, क्योंकि उस दौर में अगर मैं और एक दो तीन बातों को देखूं कि उसी ये वही दौर था जिस दौर पे, जिस दौर में नमक सत्याग्रह आपको याद होगा कब हुआ था, ये उन्नीस सौ तीस का समय था।
हुँ। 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 हुँ।
1930 में गांधी ने नमक सत्याग्रह के समय में स्त्रियां सड़कों पे आ गई थी, पूरी की पूरी बहुत स्त्रियां सड़कों पे आ गई थी।
हुँ। जी। हुँ।
ये मामूली बात नहीं, 1930 का समय है।
जी।
और ये उस 1937 के आम चुनाव को कह सकते हैं का जो को ध्यान में रखते हुए आ, एक किताब अतिया हुसैन की, अतिया हुसैन ने लिखी थी, आ, जिसका नाम था the sunlight on the broken column, the sunlight on the broken column.
हुँ। जी। okay. हुँ।
1937 का आम चुनाव हुआ था, उसी को ध्यान में रखकर यह किताब लिखी गई थी।
हुँ। जी।
उस उन्नीस सौ उनतालीस में ये किताब आई थी।
हुँ।
उसमें वो कहती हैं कि जब हम पहली बार स्त्रियां जाती हैं वोट देने, मत, अपना मत का प्रयोग करने जा रही हैं, पहली बार जाती हैं, घर से निकलती हैं और उनको वो पहली बार अन्य के द्वारा खुद को देखती हैं, समाज उन्हें कैसे देखता है, दुनिया उसे कैसे देख, वो जा रही हैं, चल रही हैं, बहुत से लोगों की दृष्टि उन पर पड़ रही है, तो वो दृष्टि कैसी होगी इसको पहली बार अनुभव कर रही हैं स्त्रियां, क्योंकि घर में रहते हुए इस दृष्टि का अनुभव नहीं हुआ था, वो पहली बार निकलती हैं।
हुँ। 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 नहीं हुआ था। हुँ।
तो इसका, इस पर आधारित उन्होंने पहले ये उपन्यास लिखा। ये सारे दौर में क्या हो रहा था मैं आपको ध्यान दिलाना चाह रही हूँ। 1930 का समय है, 1937 के मत का अधिकार करने का जो महिलाओं को पहली बार मौका मिलता है और वो निकलती हैं, उसका है।
जी।
मैं इसी के साथ ध्यान दिला दूं अपने साथियों को कि मता, मतदाता बनाना बहुत आसान होता है, लेकिन मताधिकार का प्रयोग करना बहुत ही जिम्मेदारी का काम होता है, जो कोई बहुत कम लोग कर पाते हैं।
जी, बिल्कुल।
मतदाता तो हम बना सकते हैं, लेकिन मत का प्रयोग करना हमें अक्सर नहीं आता है, अक्सर हम नहीं कर पाते हैं।
जी। जी।
ये हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ये वही दौर था 1930 जब मैं कह रही हूँ तो ये वही दौर था, उसी के आसपास का समय था जिसमें गांधी जी ने मीरा के लिए एक शब्द कहा था कि मीरा को वो पहला सत्याग्रही कहते हैं। ये 1914 के हरिजन में निकला था गांधी ने, और सत्याग्रह आंदोलन उसके बाद होता है।
जी।
तो सत्याग्रह जो जब गांधी करते हैं तो कहीं ना कहीं आ, मीरा का सत्याग्रह, सत्याग्रही होना जिसको वो कहते हैं, उन्हें ध्यान में रहता है और उसके प्रभाव में वो करते हैं। तो ये सारे आंदोलन जो होते हैं, ये सारे आंदोलन अपने आप में कहीं ना कहीं केवल स्त्री शिक्षा नहीं बल्कि टोटलिटी में, संपूर्णता में समाज की शिक्षा से जुड़ते हैं, समाज को शिक्षित करने से जुड़ते हैं, उसके आ, उसको आगे ले जाने पे, उसकी नई राह बनाने से जुड़ते हैं।
जी।
ये अपने आप में महत्वपूर्ण है। तो ये वही दौर था। हम अपने आप को किस रूप में देख रहे थे, स्त्रियां अपने आप को किस रूप में देख रही थी, मतदाता अपने आप को किस रूप में देख रहा था, ये बड़ा मायने रखता है।
हुँ।
ये वही दौर था जिस समय 1946 की बात है, बाणभट्ट की आत्मकथा नाम की का एक उपन्यास है हजारी प्रसाद द्विवेदी का। हजारी प्रसाद द्विवेदी को आप पढ़ते हैं, आप सब लोग जानते हैं, तो उनकी एक उनका एक उपन्यास है बाणभट्ट की आत्मकथा। बाणभट्ट से न्यूनिया नाम की, बाणभट्ट ब्राह्मण है, न्यूनिया निम्न जाति की स्त्री है, न्यूनिया नाम की स्त्री इन दोनों दोनों प्रेम करते हैं। न्यूनिया पूछती है कि क्योंकि बाणभट्ट बार बार कहता है कि इस समय हम आंदोलन, हमारे लिए राष्ट्र की मुक्ति बहुत महत्वपूर्ण है और राष्ट्र की मुक्ति के लिए तुम्हें अपनी अपने इस चाह को छोड़ना पड़ेगा।
हम्म।
<laughs> अपना इस हमारा ये छोटा प्रेम और देश प्रेम दोनों में फर्क है।
जी।
तो न्यूनिया कहती है कि ये बताओ कि क्या कोई एक छोटा सत्य होता है और एक बड़ा सत्य होता है?
हम्म।
देश की मुक्ति बड़ा सत्य है और स्त्री की मुक्ति छोटा सत्य है।
हम्म।
<laughs> तो वो कहता है कि बाद उसकी ये वाक्य उस समय तो वो चुप रह जाता है, लेकिन बाद में वो सोचता रहता है कि उसने जो बात कही ये बात बहुत महत्वपूर्ण है कि देश की मुक्ति, राष्ट्र की मुक्ति या व्यक्ति की मुक्ति दोनों दो प्रश्न नहीं है, दोनों एक प्रश्न है।
हम्म। जी। हम्म। एक प्रश्न है।
तो अगर स्त्री की मुक्ति होती है, अगर किसी मनुष्य की मुक्ति होती है, तो देश की मुक्ति भी उससे जुड़ी हुई है।
जी। जी।
हम किसी एक प्रश्न को भुलाकर अगर चलेंगे तो गलत होगा।
बिल्कुल।
तो ये उस समय बड़ा ही महत्वपूर्ण प्रश्न था जिसको लेकर के सारे लोग काम कर रहे थे और हम अपने आप को जब देख रहे थे तो इस नजर से देखने का प्रयास कर रहे थे, चाहे वो हजारी प्रसाद द्विवेदी हो, चाहे वो अतिया हुसैन हो, चाहे वो गांधी हो, चाहे बल्कि याद कर लीजिए तो रविन्द्रनाथ टैगोर भी यही बात कह रहे थे।
जी।
रविन्द्रनाथ टैगोर भारत तीर्थ नाम का जो उनकी उनकी रचना है, उसमें उन्होंने शुरुआत में ही कहा है कि एशो एशो हे आर्य, एशो हे अनार्य, एशो हे अंग्रेज, एशो हे क्रिस्टान, एशो हे मुसलमान, एशो हे ब्राह्मण, शुचि कर मन, अपने मन को शुद्ध करके आओ दलित आओ, तुम सारे आओ, सब मिलकर इस भारत को हम निर्माण निर्मित करेंगे।
जो जी।
जो भारत बनेगा वो सबके मिलन से, सबके सहयोग से बनेगा, किसी एक से नहीं बनेगा ये भारत।
बिल्कुल।
और सबके साथ मिलकर, यानी सबकी मुक्ति, सबका सहयोग, सबके साथ मिलकर ही ये इस भारत का निर्माण किया जा सकेगा। ये उस दौर में बहुत खुलकर आया और ज्योतिबा को पढ़ते हुए, सावित्रीबाई फुले के बारे में जानते हुए, सोचते हुए, जो इन्होंने राह बनाई शिक्षा की, स्त्री शिक्षा की विशेष तौर से, वो एकांगी नहीं था। केवल एक तरह की शिक्षा की बात वो नहीं कर रहे थे, बल्कि संपूर्णता में समाज की शिक्षा की बात कर रहे थे, संपूर्णता में उस शिक्षा की राह बनाते जा रहे थे।
जी।
तो आज हम उस राह पर, मैं ये कहना चाहूंगी कि जब हम दांडी यात्रा में महिलाएं इतनी सड़कों पर आ गईं 1930 में, आज क्या कारण है कि हम कई जगहों पर महफूज नहीं महसूस करते हैं। आज भी कई बार बहुत जगहों पर, मार्केट में, कहीं कहीं जाने पर हम कई बार आज हमारी लड़कियां महफूज नहीं महसूस कर पा रही हैं, तो हम क्या क्या बदलाव कर पाए हैं, किस तरह की शिक्षा पर हम आगे बढ़े हैं, हमें शायद सोचने की ज़रूरत है। और यह भी सोचने की ज़रूरत है कि हम मनुष्य को याद, किसी को याद करते हैं तो केवल संज्ञा की तरह, नाम की तरह नहीं, बल्कि उनको क्रियाओं की तरह याद करें। क्रियाओं को संज्ञाओं में बदलने से रोकना होगा और हमको सिर्फ हम बनाकर रहना होगा, ना कि वे की नज़र से किसी को देखना होगा।
बिल्कुल। और इसी सवाल को हम अपने दर्शकों को, बच्चों को भी देना चाहेंगे। अ, अगर आपके पास कोई जवाब है, आप इसी पर सोचना चाहते हैं तो ज़रूर सोचिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण था हमारा आज का विषय, स्त्री शिक्षा की राह बनाते सावित्रीबाई और ज्योतिबा फुले। ये राह बहुत लंबी है। 12वीं शताब्दी की भी अ, मैम ने हमें उदाहरण दिया और आज भी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो उदाहरण हमारे सामने है। 12वीं शताब्दी से आज 21वीं शताब्दी चल रही है और ये राह बहुत लंबी है। इसमें बहुत सारे लोग आए, सिर्फ महिलाएं नहीं आई, पुरुष भी आए। बहुत सारी बातें कही गई, बहुत सारी चीज़ें कही गई और हुई भी स्त्री शिक्षा के लिए। तो ये राह आगे चलती रहेगी और जब तक पक्षपात होगा तब तक ये राह चलती रहेगी। तो हम जब तक दोनों इक्वल नहीं होंगे, सामान्य नहीं होंगे, तब तक ये राह चलती रहेगी। और आप सब इसमें जुड़ सकते हैं, काम कर सकते हैं। और हमारा जो आज का कार्यक्रम था बहुत ही महत्वपूर्ण था। मैम थैंक यू, धन्यवाद आपका बहुत बहुत हमारे साथ जुड़ने के लिए।
सभी सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार सबको।
जी, हमें भी शिक्षित करने के लिए।
<laughs> हम सब शिक्षित, अब हम तो पहले से ही सभी लोग हैं, लेकिन सिर्फ हम लोगों को कुछ सवालों की ओर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि आधुनिक होना दरअसल सवाल करना भी होता है, <laughs> चीज़ों को देखना और स्वतंत्र होने का मतलब यह भी होता है।
इन जी बिल्कुल बिल्कुल। जी, स्वतंत्रता के बहुत सारे वाक्य आपको मिलेंगे, पर आपके लिए स्वतंत्रता क्या है ये आप हमें बता सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। और इसी तरह से एक कार्यक्रम और हम आपके सामने लेकर हाजिर होंगे थोड़ी देर में। 12वीं कक्षा के सभी बच्चों के लिए संस्कृत का ये कार्यक्रम होगा। थोड़ी देर में हाजिर होंगे ई विद्या चैनल नंबर 12 पर। तो तब तक के लिए देखते रहिए ई विद्या चैनल्स और साथ साथ अपना ध्यान भी रखिएगा। और स्वतंत्रता आपके लिए क्या मायने रखती है ये हमें बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। नमस्कार।